अधिक आज का टॉपिक क्या रहने वाला है कि होम उनिवरसिटी क्या होता है उसके फाइदे क्या है और उसमें कौन-कौन अप्लाइ कर सकते हैं और कितने सीट्स अवैलेबल रहते हैं अगर कॉलेज में 100 सीट्स तो वो कितने सीट्स के लिए एलिजिबल है ठीक है अगर वो काटेगरी में भी आते है तो उस काटेगरी के लिए कितने सीट्स अवैलेबल रहते हैं वह भी उनको पता नहीं रहते है the only thing that कि अगर यहां पे 100 seats है तो मुझे easily admission मिल जाया but ऐसी चीज नहीं है you have to understand the seat matrix seat matrix क्या होता है वो ठीक से आपको समझना चाहिए बहुत सारे categories है बहुत सारे quotas है और अगर 100 seats का अगर हम count लेते हैं तो उसमें से महाराष्ट्रो seats कितने रहते हैं all India seats कितने रहते है या फिर बहुत सारे types है तो हम एक एक discuss करेंगे बन आज के वीडियो का topic है कि home university ठीक है तो उस पे हम focus करने वाले उसके लिए कितने seats रहेंगे वो हम discuss करेंगे तो without wasting much more time start करते है तो total seats जो रहेंगे total seats for the admission so there are two categories first one is the sanction intake ठीक है sanction intake रहता है और दूसरा जो रहता है that is supernumerary quota ठीक है तो sanction intake मतलब यह government की तरफ से उनको sanction किया रहता है college को let it be अगर 60 seats per class ठीक है तो वो sanction intake है but college क्या कर सकता है उसके ऊपर भी admission ले सकता है based on the different quotas, अलग-अलग quotas रहते हैं like a TFWSA, EWSF ठीक है तो वो सब supernumerary quota में आते हैं, मतलब these seats are different than this मतलब अगर sanction 60 भी है ठीक है तो उसके ऊपर, मतलब based on the 60 कुछ percentage, 10%, 5%, total 15%, ऐसे कुछ तो seats इसके ऊपर college admit कर सकता है ठीक है, तो वो हम बाद में discuss करेंगे, आज का topic मेरा क्या है sanction intake पे, क्योंकि हम जो home university समझने वाले, that comes under a sanction intake, ठीक है, तो आगे जाते हैं okay, so sanction intake, let it be, अगर मेरा 100% consider कर लिया, मतलब यहाँ पे अगर मैंने 100 seat consider कर लिया, ठीक है, 100 seats, पर दा 100%, ठीक है तो उसमें से अब दो types है, एक institute level और एक cap seat, cap मतलब क्या रहता है centralized admission process, ठीक है, जो अभी आपका CD का result आ चुका है, तो next step is what, registration okay, तो वो registration कैसे करना है, क्या करना है, क्या क्या steps है, वो भी मैं आपको detail में बता दूँगा, ठीक है तो इसमें 100% में से 80% cap में आ जाता है, centralized admission process में, मतलब 100 में से 80 seats are available here, ठीक है और अगर institute level, institute level मतलब क्या रहता है, colleges वो खुद से fill up कर सकते है, 20% seats, उनका अलग से procedure रहता है उसके लिए आपको हर एक college को visit करना पड़ेगा, जहां जहां पे institute level seats available है, ठीक है not every college has a institute level seats, तो इसलिए, जिस colleges में institute level seats available है, तो उस college में आपको जाना पड़ेगा, वहां का process समझना पड़ेगा and then you have to apply for that, ठीक है तो यह institute level पे होता है, तो समझो 100 seats है, तो उसमें से 20 seats यहां पे आ गए, ठीक है अब 80 seats में से, मतलब total sanction interior लेता है, तो उसमें से 65 परसेंट ठीक है, और 15 परसेंट, यह दो डिवाइड किया, 80 को कैसे देखो डिवाइड किया, 65 and 15 में तो 65 is for the maharashtra state seats, maharashtra state seats मतलब क्या रहता है, CET exam के basis है, ठीक है, जितने भी students ने CET exam दिया है, they can apply for this seats और all India क्या रहता है, तो जिन्होंने J exam दिया है, they can apply for this, तो अगर 100 seats है, तो उसमें से 65 इनके लिए available है, और इनके लिए 15 seats अब देखो कैसे seats कम होते जा रहे है ठीक है, आप जब देखोगे तो अरे 100 seats है, मेरा तो number easily लगना चाहिए, but this is not the case, आपको समझना चाहिए कि quota wise कहां कहां पे seat distribute हो रहे है, ठीक है, तो अब हमारा topic आज कहा है, home university ठीक है, तो अगर 100 seats है, तो उसमें से home university के लिए सिर्फ 45 seats available है, through cap, समझ में आ रहा है, is it clear to you, तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि मेरे बाद सिर्फ 45 seats है, 100 में से, और यहाँ पे almost around 20 seats आ रहे हैं, ठीक है, एक हाथ बूसरा seat इधर उधर हो सकता है, ठीक है, but normally around 45 seats, 100 में से, ठीक है, और we can say simply half of the seats यहाँ पे आ रहे है, किन के लिए, तो home university के लिए, तो home university क्या होता है, हम आगे detail में पढ़ेंगे, but अब यह जो seats है, इसमें भी बहुत सारे distributions होते हैं, वो हम बाद में देखेंगे, आज सिर्फ हम home university पे focus करते हैं, ठीक है, तो अब यह एक चीज़ पता चल गए है, कि मुझे 100 seats अगर रहते हैं, sanction, तो उसमें से around 45, ठीक है, मतलब half of this, almost half of this seats मेरे लिए available है, अगर मैं CT exam के through, और वो भी home university के through admission लेता हो, तो home university क्या है, वो हम देखते हैं, आगे बड़ उससे पहले मैं, यह जो percentile है, वो मैं example के साथ आपको बदाता हो, देखो यहाँ पे, यह एक example लेता है, ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने पहले ही clear कर दिया, देखो 80% for the cap and 20% for the institute level, यह जो topics है, यह हम बाग में discuss करेंगे, next video में मेरे आ जाएगा, ठीक है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, but, यहाँ पे आप देख सकते हो, 80% seat, जैसे मैंने यहाँ पे कहा था, see, 80% seat for the cap, ठीक है, अब आगे जाएंगे, तो देखो, sanction intake कितना है, इस branch के लिए, इस branch पे देखो, मैंने क्या महाराश्टर स्टेट सीट कितना है, 65 आने चाहिए, ठीक है, 100 अगर है, तो 65%, मतलब, sanction intake के 65% यह होना चाहिए, अगर मैं calculator लेता हो, यहाँ पे आप देखो, तो sanction intake कितना है, 240, into 0.65, तो यह देखो, 156 आ गया, करे, तो यह हो गया मेरा, महाराश्टर स्टेट सीट, मतलब, सीट के लिए, ठीक है, और अगर, अल इंडिया देखते हैं, तो मैंने देखो, यहाँ पे आपको पहले ही क्लियर किया, कि अल इंडिया के लिए, सिर्फ 15% अब देखो, तो 15% अगर लेते हैं, हम यहाँ पे देखो, और sanction intake, so 240, into 0.15, 36, तो आप देख पार्स बनते हैं, कौन से बनते हैं, तो एक बनता है, होम इनिवर्सिटी और दूसरा बनता है, other than होम इनिवर्सिटी, जैसे मैंने यहाँ पे आपको पहले ही क्लियर कर दिया, देखो, यहाँ पे होम इनिवर्सिटी और अधर दान होम, तो almost 45% of the sanction intake आना चाहिए, यहाँ पे, तो आप देखो, यहाँ पे sanction intake कितना है, 240 into almost 0.45, तो 108 seats जो होम इनिवर्सिटी के लिए आएंगे, 108 seats are available for the home university students, और बाकी के जो बचते हैं, like 48 seats हो जाएंगे, other than home university students के लिए, अगर मैं यह एक example लेता हूँ, तो now, we'll proceed further understanding, हम आगे जाके अभी देखते हैं कि home university क्या होता है, और कौन से student का home university कौन सा है, ठीक है, according to their district, यह जो chart है, ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, कि यह different different universities है, अगर आप देखो कि यहाँ पे, तो total 10 universities are there, ठीक है, for the maharashtra state admission process, ठीक है, तो यहाँ पे 10 universities दीए है, इन में से 2 universities पे, इन में से 2 universities पे हमें जादा focus करना है, क्यों करना है, यह भी आप समझ लो, because all over the maharashtra, maharashtra के हर area से, district से क्या होता है, कि बच्चे, Mumbai University या फिर पुनी University के लिए try करते है, ठीक है, तो इसलिए, यह चार्ज आनना जरूरी है, अब देखो, अगर आप कुमकंद रिजन लाइक, गरतनागिरी, राइगर, सिंदुदुर्ग, पालगर, ठाने, यहां से हो, ठीक है, तो you falls under Mumbai University, मतलब यह आपका home university हो गया, ठीक है, अगर कोई बच्चा सिंदुदुर्ग से पढ़ रहा है, ठीक है, कोई बच्चा राइगर से पढ़ रहा है, तो उसका home university हो गया Mumbai, वैसे ही पुना में देखो क्या क्या आ रहे है, सावित्री भाई फुले पुले पुने उनिवरसिटी में, नगर, नाशिक और पुने, ठीक है, तो यह तीनों area के जो बच्चे है, जो applying for the engineering, उनके लिए home university क्या बन जाता है, सावित्री भाई फुले पुने उनिवरसिटी, मतलब इस सावित्री भाई फुले पुले पुने उनिवरसिटी में, अगर 100 seats है, तो उसमें से 45, मतलब 45 seats नगर, नाशिक पुने students के लिए available है, ठीक है, और यह छोड़के, समझा अगर मुंबई उनिवरसिटी में, अगर मैंने consider किया, I consider Mumbai University, ठीक है, तो बीड से, या फिर लातूर, नाँदेड, नाँदेड में एक बहतरिन college है, SDGS करके, बड़ स्टील, वहां के students पूर्णा में और मुंबई में apply करते है, ठीक है, तो वो जो students है, अगर मुंबई उनिवरसिटी या फिर सावित्री भाई पुले पुने उनिवरसिटी के लिए apply करते है, तो वो बन जाते है other than home university, because यहां पर उन्होंने 12 complete किया है, ठीक है, तो अगर यहां से वो अगर मुंबई उनिवरसिटी के लिए या फिर सावित्री भाई पुले पुने उनिवरसिटी के लिए apply करना चाते है, तो वो बनेंगे other than home university, ठीक है, तो फरक क्या होगा है यहां पर, इनको मिलेगा 45 seats out of 100 और इनको मिलेगा सिर्फ 20 seat, तो यह जो बाकी के है, अगर समझो मैंने मुंबई उनिवरसिटी कंसिलर किया, तो इनको मिलेगा 100 में से 45 seats, और बाकी जो भी है, उनको अगर apply करना है मुंबई उनिवरसिटी में, तो वो बन जाएंगे other than home university, और उनको मिलेंगे सिर्फ 20 seat according to the chart, मैंने यहाँ पर already clear किया है आपको, अब देख सकते हो, यह देखो 20 seats and 45, तो मुंबई उनिवरसिटी के students, जो कोंखंध रिजन से है, अगर वो apply करते हैं, तो उनके लिए 45 seats है, और मुंबई का area छोड़के, ठीक है, जो मैंने उस chart में define किया, वो अगर बच्चे अब यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, डिफरेंट एरियास दिये होए है, ठीक है, अगर मैं नांडेर का student हूँ और मैं SGGS के लिए, SGGS नांडेर कोलेज, बहितरीन कोलेज है, अगर वहाँ पर मैं apply करता हूँ, that becomes a home university for them, और उनको 45 seats मिल जाएंगे, ठीक है, तो एक बा मुंबाई उनिवर्सिटी, सावित्री भाई पुलेप उनिवर्सिटी और एनी अधर उनिवर्सिटी, तो मैं क्या बनूंगा, other than home university, this is the simple thing, ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, while applying, कि क्या होता है, बाकि सब उनिवर्सिटी छोड़ दो, students in two universities के लिए apply करते हैं, okay, तो इनका, जो other than home university का जो merit है, वो बहुत high होता है, ठीक है, तो वहाँ पर number लगना बहुत मुश्किल हो जाता है, in the topmost colleges, okay, वो भी हम बात में discuss करेंगे, कि कितना merit high होता है, compared to the home university, तो यह दो universities, बाकि आप किसी भी university में, अजर आप other than home university admission लेते ह है, okay, ठीक है, now coming to the next, तो अब यह home university जो रहता है, वो normally आपको private colleges में भी लेगा, देखो, यह मैंने एक modern college का example लिया है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, other than home university, and home university, ठीक है, तो यह different categories उन्होंने दीए है, आप देख सकते हो, sanction intake कितना है, 120, तो 120 का 45% जो है, वो आना चाहिए, तो देखते है, calculate कर गए, फिर से एक बार, देखो, 120 मेरा sanction intake है, into almost 0.45, तो home university के लिए, 54 मतलब 52 तक आ गया, approximately, ठीक है, वैसे ही, अगर मैं यहाँ यहाँ पे, 120, into 0.2, 20% लेता हू, ठीक है, तो 24, मतलब यहाँ पे देखो, 21, ठीक है, तो इतने seats से आने चाहि अगे, तो normally private colleges में आपको यह home university, other than home university, यह सब आपको मिलेगा, देखो, मैंने starting में कहा था कि super numerary quota, तो यह देखो, EWS है, TFWS है, ठीक है, तो यह हम बाद में discuss करेंगे, कि वहाँ पे कैसे apply करना है, and which students are eligible for it, कौन से student इसके लिए eligible है, कौन से student इसके लिए apply कर सकते है, ठीक है अब यह home university और other than home university का जो concept है, that is not applicable, कहाँ पे, तो autonomous colleges में, अब यहाँ पे देख सकते हो, see, this is the example of autonomous college, यह VGTI है, और यह अमरावति का government college of engineering, बोद है autonomous, ठीक है, और autonomous college में other than home university का concept नहीं होता है, ठीक है, जो भी sanction intake है, that is for the maharashtra state, seats, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो, sanction intake is equal to the maharashtra state seats, ठीक है, तो यहाँ पे आपको सिर्फ state level, मतलब home university ही दीखेगा, there is nothing like other than home university concept, तो एक चीज़ आपको देखना है, कि home university is available for everyone, ठीक है, other than home university, separate जो कोटा है, that is for the private colleges, autonomous colleges में, other than home university, कोटा नहीं रहता है, everyone has a equal opportunity in the autonomous colleges, हर एक को equal opportunity मिलेगा, all seats belongs to state level, तो final conclusion अगर हम देखते हैं, ठीक है, तो conclusion में देखो, क्या क्या होगा, first is, if you are applying for the Mumbai university, और, saavitri by phulepun university, तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, कि other than home university का merit is very high, compared to any other university, ठीक है, ओके, दूसरी चीज़, HU and OHU, is available, in colleges like a private colleges, not in autonomous colleges, not in autonomous college, तो यहाँ पे, यह दो चीज़े आपको ध्यान में रखने है, while filling the forms, ठीक है, तो last conclusion में मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, आगे मेरा एक video रहेगा, कि top colleges कौन से है, हर एक area में इसे top colleges कौन से है, ठीक है, तो वहाँ पे, मुझे लगता है, personally, because मैंने इसमें 10 से 12 साल काम किया है, तो एक simple example देता हूँ, कि अगर आपको नांदेर में, अगर HGGS college मिल रहे है, ठीक है, ठीक है, this is the best college in the नांदेर, ठीक है, फिर भी आप छोड़के Mumbai University और SPPU में आते हो, और higher merit के वाज़े से वहाँ पे top college नहीं मिलता है, but किसी दूसरे college में आप admission लेते हो, तो वो mistake है, okay, this is the mistake, as far as my experience, okay, it is totally up to you, but still, this is my, according to my experience of 10 or 12 years, this is a mistake, simply a mistake, ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक चीज़ कहना जाता हूँ, कि मैं आगे जाके एक video बताने वाला हूँ, कि top colleges from each and every university, ठीक है, तो वो video आप अच्छे से देख लो, तो वो video आप अच्छे से देख लो, और आप जिस भी area से अभी 12 complete किया है, तो आपका home university किया है, वो इस chart से अब define कर लो, और उसके बाद डिसाइड करो कि कहां पे apply करना है, अगर आपके home university में आपको अच्छा college मिल रहा है, ठीक है, अगर आपको कुछ भी query है, तो आप comment box में आप comment कर दो, and I will definitely revert back to you, okay, so thank you very much, आशा करताओ, ये वीडियो आपको बहुती informative रहा हुगा, and to get the more updates and the notification, please subscribe my channel, thank you very much.